जिस किसी भी मनुष्य के कष्ट अधिक हो जाते हैं, मानव जीवन उनको एक सजा के रूप में नजर आती है। ऐसे लोग परमेश्वर के विरोध में कई सारे बातें कहते हैं। प्रभु यीशु मसीह को जानने वाले लोग और प्रभु यीशु मसीह को जो नहीं जानते हैं, उनमें से बहुत सारे लोग परमेश्वर के विरोध में एक शिकायत रखते हैं और वो शिकायत ये है कि खुदावंत अपने आप को तो ऊंचे स्थानों में रखे हैं, लेकिन हम इस धरती पर छोड़ गए हैं जहाँ मुसीबतें हैं, कष्ट हैं, जहाँ पर बहुत सारे संकट हैं। इस जीवन को आगे बढ़ाना मुश्किल हो जाता है। कभी-कभी यह भी सोच आती है, इसे क्यों ना खत्म किया जाए, आगे बढ़कर मुझे क्या मिलेगा, मैं जीऊँ तो जीऊँ, लेकिन किसके लिए जीऊँ, किस हद तक जीऊँ और क्यों जीऊँ, क्योंकि संकट मेरे आगे बहुत सारे हैं। वर्तमान में इतने संकट हैं तो भविष्य में क्या वो टल जाएंगे। उनका कहना है, परमेश्वर ने जगत को तो बनाया, मनुष्य को तो बनाया, लेकिन खुद जाकर आसमानों में बैठे हैं। वे ऐसे कहते हैं, इतनी ऊंचाई पर जाकर आसमानों में बैठने वाला वो खुदा भला हमारी दर्द को कैसे जान पाएगा। इसका तो उन्हें कोई फर्क भी नहीं पड़ेगा, उन्हें तो एहसास भी ना होगा कि हम पर क्या बीत रही है, हम किस हाल में हैं। ये सब बातें तभी निकल आती हैं जब मनुष्य के पास पैसा नहीं होता है। उनकी इच्छा तो बहुत बड़ी-बड़ी हैं, उनके ख्वाब तो बहुत बड़े-बड़े हैं। अगर इन सबको पूरा करना है, धन की ज़रूरत है, और वही धन तो उनके पास नहीं है। अगर पैसे ही इनके पास होते और इनकी इच्छा की सारी ज़रूरतें इनके पास पहुंच जाती हैं, तो भला नौकरी, पढ़ाई या फिर कोई व्यापार किस काम के। वे सब हो या ना हो, इंसान के पास आखिरकार पैसे ही तो चाहिए। और वो पैसे अगर अपने आप आने लगे, उसके बदले में वस्तु अपने आप आने लगे, तो भला कौन मनुष्य किस प्रकार की शिकायत को रखेगा, क्योंकि उसे रोटी, कपड़ा, मकान तो मिल चुका है, उसके आराम के लिए मिल चुका है और उसकी अभिलाषाओं को पूरी करने के लिए भी मिल चुका है। कुछ लोगों को तो अय्याशी करने के लिए भी पैसे मिल चुके हैं। भला ऐसे मनुष्य जिसको सब कुछ मिलता हो, वो क्यों खुदा के विरोध में शिकायत करेगा। तो इस संसार में मनुष्य के लिए सबसे बड़ा चीज़ है धन, और वो सोचता है कि अगर उसे वो मिल चुका है, उसे सब कुछ मिल गया है। लेकिन प्रभु यीशु मसीह कहते हैं, धन और परमेश्वर दोनों की सेवा नहीं कर सकते। अगर एक को अपनाना है तो दूसरे को ठुकराना पड़ेगा। तो परमेश्वर और धन दोनों ही एक दूसरे के खिलाफ हैं। क्या इसका अर्थ है कि परमेश्वर को धन पसंद नहीं है? क्या इसका अर्थ है परमेश्वर धन से, पैसों से नफरत करते हैं? क्या इसका अर्थ यह है कि प्रभु हमसे कहते हैं नौकरी ना करना, कोई काम ना करना, पैसों का ना कमाना? यीशु मसीह ने बिल्कुल ऐसा नहीं कहा है। यीशु मसीह ने कहा, धन के ऊपर मन को ना लगाना, उसके ऊपर मोह ना रखना, उसकी चाहत में खुद को गिरा ना देना, उसके पीछे नहीं दौड़ना, उसे गले लगाने की कोशिश ना करना, क्योंकि धनी मनुष्य स्वर्गराज में प्रवेश नहीं कर पाएगा। वो इंसान इस संसार में भटकते भटकते यहीं पर विनाश हो जाएगा।
क्योंकि धन की बढ़ोतरी से मनुष्य की अभिलाषा भी बढ़ जाती हैं और अभिलाषा की बढ़ोतरी से अय्याशी की जीवन आ जाती हैं। और अगर अय्याशी की जीवन आ गई तो परमेश्वर के विरोध हो गया। उनकी व्यवस्था, उनकी आज्ञाओं का भला क्यों पालन करेंगे? कैसे अपने मन की झुकाव परमेश्वर की ओर रखेंगे? धन के कारण इस संसार में लगभग सब कुछ आ सकता है, लेकिन उसके साथ साथ धन के कारण पाप की अभिलाषा भी बढ़ सकती हैं और पाप की अभिलाषा मनुष्य को परमेश्वर से दूर करते हैं। प्रभु ने कहा है, क्या खाएँगे, क्या पिएँगे, कहाँ रहेंगे, क्या पहनेंगे, क्या करेंगे, क्या नहीं, इनकी चिंता न करना। मेरी धार्मिकता और मेरे राज्य की खोज करोगे, बाकी सब चीज़ें जो तुम्हारी ज़रूरत के हैं वो सब तुम्हारे पास पहुंचाए जाएँगे। यीशु मसीह के शब्दों में स्पष्टता है, यीशु के संदेश में स्पष्टता है और यीशु की आज्ञाओं में, आदेशों में स्पष्टता है। प्रभु परमेश्वर के अपने ही शब्दों में कोई तर्क नहीं है, कोई वितर्क नहीं है, कोई भेद नहीं है। उनके एक उपदेश दूसरे उपदेश के साथ में तर्क नहीं खाता है, परंतु हर एक उपदेश एक दूसरे के साथ जुड़ती हैं और एक दूसरे को बढ़ावा देती हैं। प्रभु के शब्द बिल्कुल साफ है, धन के पीछे न दौड़ना, धन तुम्हारे पीछे दौड़ेगा। तो जाहिर है इसका अर्थ यही निकलता है कि हर मनुष्य को अपनी अपनी मेहनत करना है, अपने अपने प्रयास करना है। परमेश्वर सृष्टि के आरंभ करते समय उन्होंने मेहनत किया था, काम किया था। परमेश्वर ने विश्राम की, इसका अर्थ यह नहीं कि परमेश्वर आज सो रहे हैं। परमेश्वर अपने सृष्टि के काम से विश्राम किए हैं, इसका अर्थ है और कुछ बनाने की जरूरत नहीं है। जो कुछ भी बनाना था उन्होंने बना दिया और आगे जो बनाना है वो आप और हम मिलकर बनाएंगे। लेकिन वो परमेश्वर आपकी और मेरी रखवाली करते हुए हमारे देखभाल करते हैं। परमेश्वर के द्वारा बनी गई अपनी सृष्टि में सबसे महत्वपूर्ण उनके लिए और सबसे मायने रखता है मनुष्य, और मनुष्य की देखभाल करना ही परमेश्वर का कार्य है। तो ये ना समझना कि परमेश्वर विश्राम कर रहे हैं, परमेश्वर आपका और मेरा देखभाल कर रहे हैं। परमेश्वर सृष्टि को संभाले रखे हैं, लेकिन बाकी काम आपसे और मुझसे करने के लिए कहते हैं। हम सबको मेहनत करना है, हम सबको प्रयास करना है, हम सबको अपने जीवन की रोटी कमाना है, हम सबको सुख के साथ में, आराम के साथ में जीना है। हमें सौलभ्यों की ज़रूरत है, हमें सुविधाओं की ज़रूरत है, कभी-कभी कुछ सुखों की भी ज़रूरत पड़ती है। प्रभु इसके खिलाफ में नहीं है। आपके शरीर को आराम की ज़रूरत है, आपके मन को आराम की ज़रूरत है, आपकी आत्मा को भी आराम की ज़रूरत है। परमेश्वर चाहते हैं अच्छी से अच्छी चीज़ें, उत्तम से उत्तम चीज़ें आपके पास पहुंचाए। खुदावंत तो मूल्यहीन चीज़ों के साथ में आपको तृप्त नहीं करना चाहते हैं, परंतु मूल्यवान चीज़ों के साथ में सबसे उत्तम चीज़ों से आपको भरना चाहते हैं। तो मनुष्य की जब शिकायत ये होती है कि परमेश्वर आप क्या जाने हमारी ज़िंदगी क्या होती है, तो परमेश्वर स्वयं ही मनुष्य का रूप धारण करते हैं।
वो प्रभु यीशु मसीह अपने स्वर्ग के सिंहासन को छोड़ते हैं, अपने स्वर्ग के अस्तित्व, उनकी पहचान, अपने सामर्थ्यों को और वहाँ के अधिकार को सब कुछ छोड़ देते हैं, क्योंकि हमने कल ध्यान किया था यीशु मसीह के सामने एक व्यवस्था है और उसी व्यवस्था को पूरा करने के लिए आए हैं। हम मत्ती के सुसमाचार में पढ़ते हैं पांचवें अध्याय में, ये ना सोचना कि मनुष्य का पुत्र व्यवस्था को लोप करने या भविष्यद्वक्ताओं की बातों को रद्द करने के लिए आए हैं। वो रद्द करने या लोप करने नहीं, परंतु उनको पूरा करने के लिए आए हैं। परमेश्वर ने पाप में गिरे हुए मनुष्य को फिर से एक बार उठाकर खड़ा करने के लिए एक व्यवस्था दिया है, ताकि उस व्यवस्था के अनुसार जब चलेंगे तो मनुष्य फिर से एक बार परमेश्वर के राह में खड़े हो जाएंगे और ऐसा करते हुए अपने जीवन को बिताने पर परमेश्वर के स्वरूप और उनकी समानता को धारण करेंगे, उनमें हम प्रवेश कर जाएंगे, उनके समान बन जाएंगे। तो परमेश्वर ने यह व्यवस्था केवल मनुष्यों के लिए नहीं दिया है, उसी व्यवस्था को अपने सामने भी रखा है। और जब यीशु मसीह परमेश्वर के तुल्य होने को अपने आप को वश में न रखने की वस्तु समझा और मनुष्य का रूप धारण करने का निर्णय किया है, उनके सामने व्यवस्था है और उसी व्यवस्था को उनको पूरा करना है, उसी व्यवस्था को उनका पालन करना है, उसी व्यवस्था के अनुसार उन्हें चलना है और पाप को हराना है, उसका वेतन मृत्यु को भी हराना है। इस बात को अंगीकार करते हैं और स्वर्ग के सिंहासन को छोड़ने की तैयारी करते हैं। उसी निर्णय के आधार पर अपने आप को शून्य करते हैं, अपने आप को रिक्त करते हैं, क्योंकि पाप मनुष्य के द्वारा प्रवेश किया है और पाप को मनुष्य के द्वारा ही इस संसार से दूर होना है। यीशु मसीह जब इस संसार में आए थे, पाप में शरीर में उन्होंने प्रवेश किया था। कल हमने विस्तार से इस बात का चर्चा किया है। इन वचनों को सुन रहे हमारे प्रियजनों, अगर आपकी शिकायत इस प्रकार से है या कोई और शिकायत करते हैं कि प्रभु क्या जाने हमारा दर्द क्या होता है, प्रभु क्या जाने हमारा दुख क्या होता है, आपके दुखियारी हाल को जानने वाला, उसे समझने वाला, आपके दर्द को महसूस करने वाला, आपकी हर प्रकार की भावना को एहसास करने वाला वही परमेश्वर आप ही के स्वरूप में, आप ही की समानता में मनुष्य रूप धारण करते हैं, लेकिन मनुष्यों के भी दास का रूप धारण करते हैं। आप तो अच्छे स्थानों पर बैठे हैं, लेकिन यीशु मसीह दास को स्वरूप धारण करते हैं, आपसे भी छोटे जगह पर जाते हैं, आपका दास बनने के लिए आए हैं। अपने चेलों से कहते हैं, ये ना सोचे कि मनुष्य का पुत्र सेवा करवाने के लिए आया है, परंतु वो तो सेवा करने के लिए आया है, जिसका मतलब है मैं आप लोगों के हाथों से सेवा नहीं करवाऊंगा, मैं ऊंचे स्थानों पर नहीं बैठूंगा, मैं आराम से बैठकर आपसे सब कुछ नहीं करवाऊंगा, परंतु मैं आपका दास बनूंगा, आपकी सेवा करूंगा। इंसान का जो स्वरूप लेते हैं, प्रभु यीशु मसीह अपने आप को सबसे छोटी जगह पर लेकर आते हैं और साथ ही साथ में उसी दर्द को महसूस करते हैं, उसी दुख को महसूस करते हैं। अपमान मनुष्य का क्या होता है यीशु बहुत ऐसे जानते हैं, क्योंकि जैसे यीशु मसीह संसार में कदम रखे हैं तब से ही उनका अपमान करना शुरू हुआ था।
उन्हें अपमानित करने वाले इस हद तक पहुँच गए हैं, सलीब की राह पर लेकर चल रहे थे। बहुत बुरी तरह से उनका अपमान किया, उनका निंदा किया, उन्हें ठट्ठों में उड़ाया है। सलीब पर जाने से पहले अपनी सेवा करते समय लोगों ने उनका ठट्टा उड़ाया है, उन्हें अपमानित किया है। अपनी सेवकाई को आरंभ करने से पहले जवानी के जीवनों में यीशु मसीह के संसार ने बहुत अपमानित किया है। उससे पहले लड़कपन में, बचपन में यीशु मसीह को जब शिशु ही थे, यीशु का जब जन्म हुआ था, हर एक स्तर पर यीशु मसीह का अपमान किया गया है। उनके उपदेशों में से दूसरी अर्ध को निकाला करते थे, उनके अपमान किया करते थे, उनके अस्तित्व और उनकी पहचान के विषय में उनका बहुत अपमान करते थे। यीशु मसीह जहाँ कहीं भी गए हैं, लगभग उनको अपमान ने ही स्वागत किया है, लेकिन यीशु मसीह ने उसे प्यार से स्वीकार किया, उसे सहन किया, अपमान के बदले में अपमानित किसी और को नहीं किया है। उनके विरोध में जो हिंसाएँ होती हैं, उसके विरोध में यीशु ने हिंसा नहीं दिखाया। उनके ऊपर जब अन्याय होती है, यीशु ने मुंह खोलकर कुछ नहीं बोला। सलीब के ऊपर लेकर जाते हैं तो भी यीशु खामोश रहते हैं। लोगों ने ठट्टों में उड़ाते हैं, फिर भी खामोश रहते हैं। सबसे प्यार करते हैं, सबको क्षमा करते हैं और मनुष्य को यही दिखाना चाहते हैं, आपकी पापमय शरीर में मैं भी प्रवेश कर चुका हूँ, लेकिन पाप मुझ में प्रवेश नहीं किया है। जिस तरह मैं पवित्र हूँ, उसी तरह आप भी पवित्र बनो। आध्यात्मिक जीवन की दैनिक खुराक सुन रहे हमारे प्रिय श्रोताओं में से, परमेश्वर के प्रभक्त गणों में से अगर किसी को आज यही शिकायत है कि परमेश्वर ऊंचे स्थानों पर बैठते हैं, हमारी चिंता उनके सामने तो दिखाई नहीं पड़ती है। यीशु मसीह अपने वचनों में साफ साफ कहा है और आज आपसे भी कहते हैं, अपनी चिंता मुझ पर छोड़ दो, क्योंकि मैं खुद अपने आप से आपकी चिंता करता हूँ। अपना बोझ मुझ पर उतार दो, परिश्रम करने वालों, बोझ से दबे लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्राम दूंगा। मेरा जो उठाओ वो सरल है, वो हल्का है। अपना जुआ छोड़ दो, अपने जुआ को उतार दो। अगर भूखे हो तो मेरे पास आना, अगर प्यासे हो तो मेरे पास आना। अगर आपके पास कान हो तो साफ साफ सुन लेना कि परमेश्वर आपसे बेहद प्यार करते हैं। अपने आप को आपके लिए कुर्बान करने वाला, अपने आप को आपके लिए शून्य करने वाला, अपने आप को रिक्त करते हुए स्वर्ग के सिंहासन, स्वर्ग का अधिकार छोड़कर आते हैं। सलीब से कब्र में जाते हैं, कब्र से वो फिर से जी उठते हैं, जी उठने का स्वर्ग जाते हैं, उसके बाद चेलों को प्रकट होते हैं। यीशु मसीह ने तब उनसे कहा था, स्वर्ग में और धरती पर सारा अधिकार मुझे दे दिया गया है। यीशु मसीह ने जिस प्रकार से अपने अधिकार को छोड़ा है, अपने आप उसे त्यागा है, क्योंकि व्यवस्था की मांग और व्यवस्था की शर्त उनके सामने है कि परमेश्वर का अधिकार का उपयोग नहीं करना चाहिए, परमेश्वर की ताकतों का सीधा उपयोग नहीं करना चाहिए। मनुष्य रूप में आए हैं, मनुष्य रूप में जीवन बिताया है और परमेश्वर के ऊपर कैसे निर्भर होना है, इन्हीं बातों को उन्होंने सिखाया था। आज आपसे भी कहते हैं, उनके ऊपर निर्भर होना, उनकी बातों को स्वीकार करना और खुदावंत आपकी सहायता करने के लिए, आपकी भला करने के लिए, आपको राह दिखाने के लिए, आप ही के संग रहने के लिए, आप ही के पास रहते हुए, आपसे प्यार करते हुए आपको स्वीकार करते हैं।
शिकायतों से भरे हुए इस जीवन में एक बार प्रभु की ओर देखें। प्रभु परमेश्वर आपके हर एक संघर्ष में आपको विजय दे, आपको साथ दे और आपको आशीर्वाद दे। इसी दुआ और कामना के साथ में आज के ध्यान हम कहीं पर समाप्त करते हैं। आप सुनते रहिए, सुनाते रहिए आध्यात्मिक जीवन की दैनिक खुराक। कल फिर मिलेंगे। अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए, दूसरों का भी ख्याल रखिए। God bless you.